हाय फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मेरा आज का नुस्खा है चेहरे और शरीर से अनचाहे बालों को हमेशा के लिए हटाने का एक बहुत ही बढ़िया और असरदार घरेलू नुस्खा। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए ताकि आपको आगे और भी अच्छे टिप्स मिलते रहें। ये बिल्कुल फ्री है और क्लिक करें बेल आइकन पर मेरे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको चाहिए लाल मसूर की दाल। लाल मसूर की दाल को रात भर के लिए पानी में भिगो कर रख दें। सुबह पानी से छानकर इसे पीस लें। मसूर की दाल हमारी स्किन को एक्सफोलिएट करता है और त्वचा की रंगत को काफ़ी हद तक निखारता है। यह चेहरे से दाग धब्बे को भी कम करता है। दूसरी जो चीज़ है वो है आलू। आलू को कद्दूकस करके इसका रस निकाल लें। आलू का रस इसमें हमें मिलाना है दो चम्मच। आलू का रस नेचुरल ब्लीच का काम करता है और त्वचा के दाग धब्बों को भी कम करता है। तीसरी चीज़ है शहद। शहद इसमें हमें मिलाना है एक चम्मच। शहद हमारी त्वचा को नरम मुलायम बनाता है। चौथी चीज़ है नींबू का रस। नींबू का रस इसमें हमें मिलाना है दो चम्मच। अब इसे अच्छे से मिक्स करके आप जिस हिस्से से अपने अनचाहे बालों को हटाना चाहते हैं, वहाँ इसे लगा लें। सूखने के बाद, सूखने के लिए इसे छोड़ दें और उसके बाद इसे सादे पानी से धो लें। जब ये सूख जाए तो इसे हल्के हाथों से रगड़ना है। हल्के हाथों से रगड़ के इसे छुड़ाना है और उसके बाद सादे पानी से धोना है। इसे हफ्ते में तीन या चार बार इस्तेमाल करें। आपके अनचाहे बाल हमेशा के लिए समाप्त हो जाएंगे और त्वचा भी गोरी, निखरी और बेदाग हो जाएगी। मेरे वीडियो को शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में।